दिगंबर जैन परंपरा के अनुसार प्रतिवर्ष जेठ शुक्ल पंचमी तिथि को श्रुत पंचमी पर्व मनाया जाता है। इस दिन जैन आचार्य अरहत बलि जी के शिष्य आचार्य पुष्पदंत एवं आचार्य भूतबली ने षटखंडागम शास्त्र की रचना की थी। उसके बाद से ही भारत में श्रुत पंचमी को पर्व के रूप में मनाया जाने लगा। भगवान महावीर के निर्वाण से छह सौ तिरासी वर्षों के व्यतीत होने पर आचार्य धरसेन हुए। आचार्य धरसेन अष्टांग महानिमित्त के ज्ञाता थे। जिस प्रकार दीपक से दीपक जलाने की परंपरा चालू रहती है, उसी प्रकार आचार्य धरसेन तक भगवान महावीर की देशना आंशिक रूप में पूर्ववत धारा प्रभाव रूप में चलती रही है। आचार्य धरसेन काठियावाड़ में स्थित गिरिनगर गिरिनाम पर्वत की चंद्र गुफा में रहते थे। जब वे बहुत वृद्ध हो गए और अपना जीवन अत्यल्प अवशिष्ट देखा, तब उन्हें यह चिंता हुई कि अवसर्पिणी काल के प्रभाव से श्रुत ज्ञान का दिन प्रतिदिन ह्रास होता जा रहा है। इस समय मुझे जो कुछ श्रुत प्राप्त है उतना भी आज किसी को नहीं है। यदि मैं अपना श्रुत दूसरों को नहीं दे सका तो यह भी मेरे ही साथ समाप्त हो जाएगा। धरसेनाचार्य ने ऐसा शुभ स्वप्न देखा कि दो श्वेत वृष आकर उन्हें विनयपूर्वक वंदना कर रहे हैं। उस स्वप्न से उन्होंने जान लिया कि आने वाले दोनों मुनि विनयवान एवं धर्मधुरा को वहन करने में समर्थ हैं। धरसेनाचार्य ने उनकी परीक्षा की। एक को अधिक अक्षरों वाला और दूसरे को हीन अक्षरों वाला विद्या मंत्र देकर दो उपवास सहित उसे साधने को कहा। ये दोनों गुरु के द्वारा दी गई विद्या को लेकर और उनकी आज्ञा से भी नेमिनाथ तीर्थंकर की सिद्ध भूमि पर जाकर नियम पूर्वक अपनी अपनी विद्या की साधना करने लगी। जब उनकी विद्या सिद्ध हो गई तब वहां पर उनके सामने दो देवियां आईं। उनमें से एक देवी के एक ही आंख थी और दूसरी देवी के दांत बड़े-बड़े थे। मुनियों ने जब सामने देवियों को देखा तो जान लिया कि मंत्रों में कोई त्रुटि है, क्योंकि देव विकृतांग नहीं होते हैं। तब व्याकरण की दृष्टि से उन्होंने मंत्र पर विचार किया। जिसके सामने एक आंख वाली देवी आई थी, उन्होंने अपने मंत्र में एक वर्ण कम पाया तथा जिनके सामने लंबे दांतों वाली देवी आई थी, उन्होंने अपने मंत्र में एक वर्ण अधिक पाया। दोनों ने अपने अपने मंत्रों को शुद्ध कर पुनः अनुष्ठान किया, जिसके फलस्वरूप देवियां अपने यथार्थ स्वरूप में प्रकट हुई तथा बोली कि हे नाथ, आज्ञा दीजिए, हम आपका क्या कार्य करें।
दोनों मुनियों ने कहा, देवियों, हमारा कुछ भी कार्य नहीं है। हमने तो केवल गुरुदेव की आज्ञा से ही विद्या मंत्र की आराधना की है। ये सुनकर वे देवियां अपने स्थान को चली गई। मुनियों की इसी कुशलता से गुरु ने जान लिया कि सिद्धांत का अध्ययन करने के लिए वे योग्य पात्र हैं। आचार्य श्री ने उन्हें सिद्धांत का अध्ययन कराया। वह अध्ययन आषाढ़ शुक्ल एकादशी के दिन पूर्ण हुआ। इसी दिन देवों ने दोनों मुनियों की पूजा की। एक मुनिराज के दांतों की विषमता दूर कर देवों ने उनके दांत कुंद पुष्प के समान सुंदर किया। इसलिए आचार्य श्री ने उनका पुष्पदंत यह नामांकन किया तथा दूसरे मुनिराज की भी भूत जाति के देवों ने तुर या नाद, जय घोष, गंधमाला, धूप आदि से पूजा की। इसलिए आचार्य श्री ने उन्हें भूतबली नाम से घोषित किया। आचार्य पुष्पदंत और भूतबली ने षटखंडागम ग्रंथ की रचना कर ज्येष्ठ शुक्ला पंचमी के दिन चतुर्विध संघ के साथ उसकी पूजा की थी, जिससे श्रुत पंचमी जैनों में प्रख्यात हो गई। छह खंडों के नाम हैं जीवस्थान, शूद्रक बंध, बंध स्वामित्व, वेदना खंडा, वर्गनाखंड, महाबंध। भूतबली आचार्य ने इन षटखंडागम सूत्रों को पुस्तकबद्ध किया और जेठ शुद्धि पंचमी के दिन चतुर्विध संघ सहित कृतिकर्म पूर्वक महापूजा की। ज्ञान का प्रकाश फैलाने वाली इस श्रुत पंचमी के दिन बड़ी संख्या में जैन धर्मावलंबी चांदी की पालकी पर जैन धर्म के प्राचीन ग्रंथ रखकर गाजे बाजे के साथ मां जिनवाणी तथा धार्मिक शास्त्रों की शोभा यात्रा निकालते हैं तथा उन पर फूलों की वर्षा करते हैं। इस यात्रा में जैन धर्म में आस्था रखने वाले लोग सम्मिलित होते हैं और भाग लेते हैं। जैन धर्मावलंबियों द्वारा श्रुत पंचमी को ही ज्ञानामृत पर्व भी कहते हैं। श्रुत पंचमी के पवित्र दिन मंदिरों और अपने घरों में रखे हुए पुराने ग्रंथों की साफ सफाई कर धर्म शास्त्रों का जीर्णोद्धार करना चाहिए। उनमें जिल्द लगानी चाहिए। शास्त्रों और ग्रंथों के भंडार की साफ सफाई करके उनकी पूजा करनी चाहिए।